हैलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel engineer Gopal Patel पर। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर एक LatestRequirement आई है और यह रिक्वायरमेंट है सीसीएल की तरफ से, यानी Central Coalfields Limited, जो कि कोल इंडिया के अंतर्गत आता है। तो आप लोग वीडियो के अंत तक बने रहें, आप लोगों को पूरी जानकारी मिलेगी किस पोस्ट के लिए कितना वैकेंसी है, क्या क्वालिफिकेशन चाहिए, कितना एप्लीकेशन फॉर्म फी लग रहा है, एग्जाम पैटर्न क्या रहने वाला है। ठीक है फ्रेंड्स, तो आइए हम लोग शुरू करते हैं। और चैनल पर नए हैं आप लोग तो चैनल को जरूर SUBSCRIBE कर लें ताकि आप लोग को हर अपडेट मिलता रहे। तो यहाँ पर देख सकते हैं friends, mining sardar, electrician, deputy surveyor, assistant foreman के लिए वैकेंसी आई है। तो यहाँ पर देख सकते हैं आप लोग, माइनिंग सरदार जिसको पोस्ट नेम ऑफ पोस्ट हो गया, ग्रेड क्या है तो T and S grade C, basic pay यानी मूल वेतन देख सकते हैं आप लोग इकतीस हज़ार आठ सौ बावन रुपया छप्पन पैसा। अन्य पिछड़ा वर्ग यानी ओबीसी नॉन क्रीमी लेयर के लिए पाँच वैकेंसी है, एससी के लिए चौदह वैकेंसी है और एसटी के लिए सबसे ज़्यादा अंठावन वैकेंसी है फ्रेंड्स। टोटल वैकेंसी की संख्या हो गई सतहत्तर। और यहाँ पर ऊपर में आप लोग देख सकते हैं और special recruitment drive for S C S T O B C. तो यहाँ पर आप जो भी स्टूडेंट जनरल से बिलोंग करते हैं या फिर ई डब्ल्यू से, तो उनके लिए यहाँ पर कोई भी वैकेंसी नहीं है। आगे देखते हैं हम लोग इलेक्ट्रीशियन नॉन एग्जीक्यूशन यानी टेक्नीशियन के लिए वैकेंसी है, ग्रेड कैटेगरी फोर। इनका देखिए प्रतिदिन का वेतन दिया गया है दस एक हज़ार सतासी रुपये सत्रह पैसा। तो आप लोग जोड़ सकते हैं प्रतिदिन के हिसाब से जित-, जितना दिन का महीना होगा। ठीक है, इसमें ओबीसी के लिए तीन वैकेंसी, एससी के लिए उनतीस वैकेंसी और एसटी के लिए देख सकते हैं फ्रेंड्स चौरानवे वैकेंसी है। तो यहाँ पर एसटी के लिए सबसे ज़्यादा वैकेंसी है। तो जो भी एसटी के स्टूडेंट है या फिर एससी के, तो वो लोग आप लोग जम कर लग जाइए, आप लोग का सिलेक्शन पक्का होने वाला है। फिर आगे देखते हैं डिप्टी सर्वेयर। तो डिप्टी सर्वेयर ओनली फॉर किसके लिए, तो एसटी के लिए बीस वैकेंसी है। फिर यहाँ पर देख सकते हैं नेक्स्ट असिस्टेंट फोरमैन इलेक्ट्रिकल के लिए इनका बेसिक, इनका देखिए मूल वेतन कितना है इकतीस हज़ार आठ सौ बावन रुपया। ओबीसी के लिए सात वैकेंसी है, एससी के लिए तेईस और एसटी के लिए देख सकते हैं फ्रेंड्स एस, एसटी के लिए सतहत्तर वैकेंसी है। टोटल वैकेंसी संख्या कितनी हो गई एक सौ सात। और टोटल हम लोग रिक्तियों की बात करें यानी जो C C L Central Coalfield में वैकेंसी है टोटल तीन सौ तीस वैकेंसी है, जिसमें एसटी वालों के लिए दो सौ उनचास समझ सकते हैं आप लोग, फिर एससी के लिए छियासठ और ओबीसी के लिए पंद्रह। उसके बाद नहीं जनरल के लिए वैकेंसी है और ना ही ई डब्ल्यू एस के लिए वैकेंसी है। अब ये हम लोग देख लेते हैं कि इसके लिए क्या-क्या एलिजिबिलिटी होना जरूरी है। तो यहाँ पर देख सकते हैं फ्रेंड्स, आइए देखते हैं न्यूनतम आवश्यक योग्यता मिनिमम एसेंशियल क्वालिफिकेशन माइनिंग सरदार के लिए। तो किसी भी मान्यता प्राप्त परीक्षा बोर्ड से मैट्रिक होना चाहिए। सेकेंड में कोयला खदान अधिनियम दो हज़ार सत्रह के अंतर्गत खान सुरक्षा महानिदेशालय से स्वीकृत मान माइनिंग सरदार प्रमाण पत्र होना चाहिए अथवा अन्य प्रमाण पत्र जो कोयला खान अधिनियम दो हज़ार सत्रह के अंतर्गत माइनिंग सरदार के कार्य के रूप में स्वीकृत हो। और तीसरा क्या है, मान्य गैस परीक्षण प्रमाण पत्र, तो ये होना चाहिए माइनिंग सरदार के लिए। या फिर देख सकते हैं डी में फिर एक मान्य प्राथमिक चिकित्सा प्रमाण पत्र। उसके बाद में फिर आप लोग देख सकते हैं यहाँ करके दिया गया है, इधर भी देख सकते हैं आप लोग। फिर हम लोग देख लेते हैं इलेक्ट्रीशियन नॉन एग्जीबिशन या टेक्नीशियन के लिए। तो इसके लिए क्या होना चाहिए, किसी भी मान्यता प्राप्त परीक्षा बोर्ड से आई मैट्रिक होना चाहिए, साथ में इलेक्ट्रीशियन ट्रेड में ITI. दूसरा क्या पॉइंट, तो शिक्षुता अधिनियम यानी उन्नीस सौ के अंतर्गत शिक्षा प्रशिक्षण जरूर होना चाहिए, अप्रेंटिसशिप होना चाहिए जरूर एक, एक साल का। तीसरा में क्या है तो भारतीय विद्युत नियम के अंतर्गत खदानों के लिए एल टी परमिट या फिर 440 से 550 वोल्ट माइनिंग पार्ट्स परमिट होना चाहिए, ठीक है। इसके लिए भी सर्टिफिकेट मिलता है, तो ये भी होना ज़रूरी है। तो जिन्होंने लिया है इसका सर्टिफिकेट तो उनके लिए बहुत ही अच्छा मौका है। फिर देख सकते हैं next deputy surveyor. Deputy surveyor में क्या है तो किसी भी मान्य मान्यता प्राप्त परीक्षा बोर्ड से मैट्रिक या इसके सम-, समकक्ष के साथ साथ कोयला खान में कार्य करने के लिए खान सुरक्षा महानिदेशालय द्वारा प्राप्त खान सर्वेक्षक प्रमाण पत्र होना अनिवार्य है, ठीक है। आगे देख सकते हैं असिस्टेंट फोरमैन इलेक्ट्रिकल के लिए क्या है तो किसी भी मान्यता प्राप्त परीक्षा बोर्ड से मैट्रिक के साथ साथ तीन साल का DIPLOMA होना अनिवार्य है। फिर आगे देखते हैं इसके लिए और क्या ज़रूरी है। इसके लिए और ज़रूरी है इलेक्ट्रिकल सुपरवाइजिंग सुपरवाइजरशिप प्रमाण पत्र जो खदानों के लिए वैध हो। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स यहाँ पर आप लोग आप लोगों ने देख लिया होगा क्या क्या ज़रूरी है जो। फिर आगे देख लेते हैं हम लोग इसके लिए क्या क्या मतलब अप्लीकेशन फ़ी कितना लगने वाला है। तो अप्लीकेशन फ़ी फ्रेंड्स आप लोग को दो सौ रुपये लगने वाला है, ठीक है। अप्लीकेशन फ़ी दो सौ रुपये लगने वाला है और सिर्फ आपको एक ही पोस्ट के लिए आवेदन करना है, ठीक है। आपको सिर्फ एक ही पोस्ट के लिए आवेदन करना है। यहाँ पर दिया गई पूरी जानकारी, आप सिर्फ एक पोस्ट के लिए आवेदन कर सकते हैं, ज़्यादा नहीं करिएगा वरना आप लोगों का हो सकता है तो रद्द कर दिया जाएगा कैंडिडेचर। अब हम लोग बात कर लेते हैं कि सिलेक्शन यानी चयन प्रक्रिया में आप लोग का सबसे पहले एग्जाम सेंटर, एग्जाम सेंटर कहाँ कहाँ होगा तो रांची, जमशेदपुर, धनबाद और हजारीबाग, ठीक है। अब हम लोग बात कर लेते हैं कि क्या क्या होगा। अभ्यर्थियों को सी बी टी यानी कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा जो कि सौ नंबर का एग्जाम होगा और सिर्फ आप लोग का इसी से मेरिट बनेगा दोस्तों, ठीक है। फाइनल सिलेक्शन इसी से होगा और फिर जो टी ए डी ए है वो एस सी एस टी को मिलता है। देख सकते हैं आप लोग। C B T will conducted separately for each post. The C B T will be hundred marks for one hour. Each question will carry two marks and there is no penalty for wrong answer. यानी फ्रेंड्स आप लोग को एक घंटे में, ठीक है, एक घंटे में पचास क्वेश्चन करने हैं, क्योंकि प्रत्येक क्वेश्चन दो नंबर का है और कोई भी गलत करने पर कोई पेनल्टी नहीं, यानी नेगेटिव मार्किंग नहीं है दोस्तों, ठीक है। The question will test candidate technical knowledge related to discipline, यानी जो आप लोग का ब्रांच है, जो जिससे आप लोगों ने ITI किया है, जिससे आप लोगों ने DIPLOMA किया है या फिर माइनिंग किया है, उस आप लोग का टेक्निकल ब्रांच से ही क्वेश्चन पूछा जाएगा फ्रेंड्स, ठीक है। और आप लोग को हिंदी और इंग्लिश दोनों में क्वेश्चन रहेंगे। एंड फाइनल आपका क्या बोलते हैं, जो भी मेरिट बनेगा इसी बेसिस पर बनेगा। आवेदक का मेरिट, ठीक है, आवेदक का मेरिट कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट में नीचे न्यूनतम क्वालिफाइंग अंक प्राप्त करना होना चाहिए। यही है फ्रेंड्स आप लोग का जो एस सी एस टी का मिनिमम तीस नंबर, ओ बी सी का मिनिमम छत्तीस नंबर, ठीक है, इसी से आप लोग का मेरिट तैयार होगा फ्रेंड्स। अब आशा करता हूँ आप लोग को पूरी जानकारी मिली गई होगी। चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर SUBSCRIBE करना ताकि आप लोग को हर अपडेट मिलता रहे। और इस पीडीएफ को प्राप्त करने के लिए मेरे Telegram channel से जुड़ सकते हैं। Telegram channel का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ठीक है। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। Thank you friend.